हेलो बच्चों, chouhaniya Education चैनल में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम लर्निंग आउटकम आधारित लर्निंग गैप सामग्री विषय हिंदी कक्षा चौथी के अंतर्गत पाठ मैं हूँ नीम के महत्वपूर्ण प्रश्नों को हल करेंगे। आइए, अगर आपके द्वारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि वीडियो को नोटिफिकेशन प्राप्त होती रहेगी एवं वीडियो को लाइक एवं शेयर ज़रूर करें। हम देखेंगे इसमें पाठ्य सामग्री मैं हूँ नीम, जिसमें हम देखेंगे मैं नीम का पेड़ हूँ, आपने मुझे ज़रूर देखा होगा। मैं गांव से लेकर शहर तक हर जगह मिलता हूँ। यह सच है कि आज भी सुबह सुबह दतून के लिए मेरा नाम लिया जाता है। मेरी दातून कड़वी तो ज़रूर होती है, पर दांतों के लिए बहुत लाभकारी होती है। इससे दांत मजबूत होते हैं और उनमें कीड़ा भी नहीं लगता। मेरी पत्तियां इतनी घनी होती है कि सूर्य की किरणें धरती तक नहीं पहुंच पाती। मेरी सघन शीतल छाया में बच्चे खेलते हैं और पशु आराम करते हैं करते मिल जाते हैं। गांव में बड़े बूढ़ों की चौपाल मेरे ही नीचे जमती है। देखेंगे आप, ये है नीम का वृक्ष, कितनी घनी पत्तियां हैं इसकी और बहुत औषधि वाला यह है पौधा है। इसके विषय में हम देखेंगे अभ्यास प्रश्न। तो आ है, मेरी दातून कड़वी तो ज़रूर होती है पर दांतों के लिए बहुत लाभकारी होती है। उत्तर पंक्ति अनुच्छेद रेखांकित की। तो मेरी दातून कड़वी तो ज़रूर होती है पर दांतों के लिए बहुत लाभकारी होती है, ये अनुच्छेद है। इसके बाद देखेंगे प्रश्न बा, किस कारण से सूर्य की किरणें धरती तक नहीं पहुंच पाती? तो नीम की पत्तियां इतनी घनी है कि सूर्य की किरणें धरती तक नहीं पहुंच पाती है। इसके बाद देखेंगे हम शा, निम्नलिखित शब्दों की वर्तनी शुद्ध कीजिए। तो जैसे कड़वी इसमें गलत है, थोड़ा सा बिंदु नहीं था, इसको सुधार देंगे बर्तनी में। फिर गांव में ऊपर की अम की बिंदी नहीं लगी, गांव इस तरह सुधार देंगे। पत्तियां में भी अम की बिंदी नहीं लगी। सूर्य में मात्रा गलत है, ठीक करके ऐसे लिख देंगे। चौपाल में ऐसे मात्रा लगा करके चौपाल बना देंगे। इसके बाद मैं हूँ नीम पाठ आपने पिछली कक्षा में पढ़ा था, जिसमें नीम के विषय में बतलाया गया था, जिसे आप अच्छी तरह से जानते हैं। इसके बाद देखेंगे नीम से बनने वाले उत्पादों के नाम लिखिए। तो नीम का तेल, टूथपेस्ट, नीम के बीज से टूथपेस्ट बनता है। नीम की साबुन, नीम के फल से साबुन बनते हैं। कीड़े फंसों को मिटाने के लिए दवाइयों का निर्माण किया जाता है। इसके बाद अब मूल्यांकन सात है। तो नीम की बीमारी भगाने वाला पेड़ क्यों कहा जाता है? नीम को, नीम के पेड़ को बीमारी भगाने वाला पेड़ इसलिए कहा जाता है क्योंकि नीम के सभी भागों का उपयोग औषधियों में किया जाता है। नीम एक औषधि पौधा है। इसकी पत्ती से अनाज में कीड़े एवं घर पर मच्छर भाग जाते हैं, घर से मच्छर भागते हैं। इसकी छाल, फल, पत्ती आदि से शरीर के फोड़े फुंसियों को ठीक कर देते हैं। इस प्रकार की सभी रोगों में यह काम आती है।
इसके बाद देखेंगे अपने आसपास पाए जाने वाले नीम जैसे अन्य पेड़ पौधों की सूची बनाइए। तो हमारे विद्यालय या आसपास लगे पेड़ पौधों के नाम नीम, पीपल, जामुन, आम, इमली, कनेर, गुलमोहर, सगुन, अमरूद आदि। इसके बाद देखेंगे अगला प्रश्न है, नीम की सूखी पत्तियों को जलाने से क्या होता है? तो नीम की सूखी पत्तियों को जलाने के फायदे देखिए आप। नीम की सूखी पत्तियों को जलाने से पर्यावरण का संतुलन में जो बाधक कीड़े मकोड़े होते हैं वो भाग जाते हैं, भागने में मदद करते हैं, मच्छर को भगाने में सहायता करते हैं। इसकी पत्तियों को जलाने से लंबी बीमारियां भागने में सहायक होती है। तो इस तरह से हम लिख देंगे। अगला प्रश्न है, नीम की तरह किसी अन्य पेड़ के संबंध में पांच वाक्य लिखिए। तो नीम की तरह ही प्रकृति में अन्य पेड़ हैं। आंवला, आंवला का सेवन से खून साफ होता है, दस्त, मधुमेह, जलन की परेशानी में लाभ पहुंचाता है। आंवला के चूर्ण से पाचन क्रिया ठीक होती है, दिल की सेहत भी ठीक होती है। इस तरह से हम लिख देंगे। इसके बाद देखेंगे प्रश्न पाँच है। प्रश्न पाँच में चित्र में दिखाई दे रही वस्तु के नाम और होने वाली गतिविधियों के नाम लिखिए। तो यहाँ पर आप देखिए चित्र में, यह चित्र जो है मेला का चित्र है। किसी स्थान पर मेला लगा हुआ है जिसमें झूला और अन्य दुकानें लगी हुई है। सब अपनी अपनी दुकान लगाकर बैठे हैं। बच्चे झूले का आनंद ले रहे हैं, महिलाएं इसमें नाच डांस कर रही है, गुब्बारे बेचने वाला गुब्बारा बेच रहा है, बच्चे गुब्बारे ले रहे हैं, मिठाइयाँ की दुकान लगी हुई है। तो चित्र में दिखाई दे रही वस्तु के नाम हम लिख देंगे। तो गुब्बारे, झूला, मिठाइयाँ, दुकान में विभिन्न प्रकार की सामग्री, खाने की वस्तु। इस चित्र में किसी जगह मेला लगा हुआ है दिखाई दे रहा है जिसमें विभिन्न प्रकार की दुकानें लगी हुई है, जिससे महिलाएं एवं बच्चों के द्वारा सामान क्रय किया जा रहा है तथा मेला में लगा झूले का आनंद लिया जा रहा है। बच्चे गुब्बारे खरीद रहे हैं, महिलाएं नृत्य कर रही है आदि आदि इसमें मेले पर हो रहा है। तो आशा है बच्चों आपको वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरह अन्य वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद।